दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel suno kahani horror के एक नए एपिसोड में। मेरा नाम है वीरेन और आज के इस एपिसोड में मैं सुनाने वाला हूं एक बेहद ही दिलचस्प जासूसी कहानी। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को याद से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए कहानी शुरू करते हैं। सन 1845, पतझड़ का मौसम, पेरिस। ऐसी ही एक शाम मैं अपने दोस्त ऑगस्ट ड्यूपिन से मिलने उसके घर गया। हम दोनों काफी देर से चुपचाप अंधेरे में बैठे अपने अपने तंबाकू वाले पाइप के कश मार रहे थे। तभी ड्यूपिन खड़ा उठा और उसने एक लैंप जला दिया। अब कमरे में अच्छी खासी रोशनी होने लगी। ड्यूपिन वापस कुर्सी में बैठा और वापस अपने पाइप से कश मारने लगा। ड्यूपिन और मैं इधर उधर की बात कर ही रहे थे कि तभी अचानक कमरे का दरवाजा खुला और पेरिस पुलिस फोर्स के हेड मिस्टर जर्मंट कमरे में दाखिल हुए। कमरे में घुसते ही मिस्टर जर्मंट मेरे दोस्त ड्यूपिन से बोले, मुझे आपकी मदद चाहिए मिस्टर ड्यूपिन। मैं शाही परिवार के एक बेहद ही खास केस को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूं। यह बहुत उलझा हुआ केस है, देखने में मामूली लगेगा, लेकिन मैं और मेरी टीम इसको सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए हमें आपकी राय की खास जरूरत है मिस्टर ड्यूपिन। मेरे ख्याल से आपको पहले इस केस से जुड़े सारे फैक्ट्स मालूम होने चाहिए, इसलिए मैं आपको पूरी जानकारी दे देता हूं। मैं और मेरी टीम इस केस में पिछले तीन महीनों से काम कर रहे हैं। यह एक मामूली चोरी का केस है, फिर भी हम इसे सुलझा नहीं पाए। ड्यूपिन ने अपने होठों में दबे अपने तंबाकू वाले पाइप को बाहर निकाला और बोला, हाँ, शायद ये रहस्य कुछ ज्यादा ही साधारण है, इसलिए आप इसे सुलझा नहीं पाए। जर्मंट जोर से हंसने लगा और बोला, साधारण? हमने इस पर तीन महीनों तक मेहनत की और आप कहते हैं कि यह एक साधारण केस है। जर्मंट का यह बर्ताव मुझे अच्छा नहीं लगा। मैंने उससे कहा, तो मिस्टर जर्मंट, आप अपनी परेशानी के बारे में खुल के क्यों नहीं बता देते? जर्मंट की हंसी बंद हुई और वो एक कुर्सी में बैठ गया और बोला, हाँ ठीक है, लेकिन आप ये किसी को ना बताएं कि मैंने आपको ये बताया है। असल में एक बेहद ही खास शख्स की पत्नी को मदद की जरूरत है। मैं आपको उनका नाम नहीं बता सकता क्योंकि उनका पति फ्रेंच सरकार का एक बेहद ही शक्तिशाली राजनेता है, इसलिए मैं उसकी पत्नी का नाम नहीं बता सकता। लेकिन हम उसे मैडम एक्स नाम दे देते हैं ताकि आपको समझ में आए कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं।
दरअसल तीन महीने पहले किसी ने मैडम एक्स के एक बेहद ही खास खत को चुरा लिया था। तो अब उनका कहना है कि जो भी उनके खत को ढूंढकर उन्हें लौटा देगा, वो उन्हें एक बड़ी धनराशि इनाम के रूप में देगी। हम सभी जानते हैं कि मैडम एक्स के हस्बैंड के राजनीति में कई दुश्मन हैं, लेकिन सबसे बड़ा दुश्मन एक ही है जिसका नाम है मिस्टर डार्सी। हमें पूरा यकीन है कि ये खत मिस्टर डार्सी ने ही चुराया है और वो खत उन्होंने अपने ही घर पे कहीं छुपाया हुआ है। ड्यूपिन ने बीच में टोकते हुए पूछा, मिस्टर डार्सी ऐसा क्यों करेंगे? आखिर उस खत को चुराकर उन्हें क्या फायदा होने वाला है? जर्मंट बोला, डार्सी उस खत का इस्तेमाल मैडम एक्स के पति के मान सम्मान को हानि पहुंचाने के लिए, उनके पॉलिटिकल पावर को खत्म करने के लिए करेगा। आप तो जानते ही हैं मिस्टर ड्यूपिन कि पुलिस फोर्स में होने के कारण हमारे पास हर वो चाबी रहती है जिससे पेरिस के किसी भी ताले को खोला जा सकता है। पिछले तीन महीनों में हमने लगभग हर शाम मिस्टर डार्सी के घर जाकर हर ताले को खोल के देख लिया है, मगर हमें वो खत कहीं नहीं मिला। ड्यूपिन ने फिर से अपने होठों में से तंबाकू वाले पाइप को बाहर खींचा। उसकी दिलचस्पी बढ़ने लगी थी। उसने पूछा, मुझे बताएं मिस्टर जर्मंट कि आपने उस खत को कहां कहां और कैसे ढूंढा? जर्मंट ने अपनी कुर्सी आगे सरकाई और ड्यूपिन के करीब आके बोला, हमने उस खत को डार्सी के घर में हर जगह ढूंढा। सबसे पहले हमने उस घर की हर अलमारी, हर ड्रॉर को खोल खोल के देखा। यहां तक कि हमने उसके बिस्तर और जमीन में बिछी कालीन को उठाकर भी देखा। हमने दीवार में टंगी हुई हर तस्वीर के पीछे भी अच्छे से तलाशा। हमने हर किताब को खोल के देखा। यहां तक कि हमने लकड़ी के फर्श के हर तख्ते को उखाड़ के भी देख लिया, मगर वो खत हमें कहीं नहीं मिला। हमने टेबल्स के नीचे भी अच्छे से देखा, ये सोचकर कि कहीं उसके नीचे उस खत को चिपकाकर छुपाया हुआ तो नहीं है। हमने किचन में सभी जगह अच्छे से देखा, पर हम उसे नहीं ढूंढ सके। अब मैं उसके बारे में सोच सोच कर थक चुका हूं मिस्टर ड्यूपिन। आप ही बताएं मुझे, मैं क्या करूं? ड्यूपिन ने अपने तंबाकू वाले पाइप का एक गहरा कश मारा और धुआं हवा में छोड़कर बोला, वो खत दिखता कैसा है? क्या आप उसके आकार, उसका रंग और उसके बारे में बाकी डिटेल्स बता सकते हैं? जर्मंट बोला, वो खत एक सफेद लिफाफे में बंद है। लिफाफे के ऊपर एक लाल स्टैंप लगी हुई है। उसके ऊपर बड़े बड़े काले अक्षरों में मैडम एक्स का नाम पता लिखा हुआ है। यह सुनकर ड्यूपिन ने फिर से अपने तंबाकू वाले पाइप का कश मारा और धुआं हवा में छोड़ते हुए बोला, मेरी बस आपको एक ही राय है मिस्टर जर्मंट, आप मिस्टर डार्सी के घर में वापस जाएं और एक बार फिर से उस घर की तलाशी लें।
उसके बाद जर्मंट ड्यूपिन के कमरे से बाहर निकल गया और फिर वो कई दिन बाद वापस लौटा। उस दिन भी मैं ड्यूपिन के घर में ही था और हम इधर उधर की बातें कर रहे थे। जर्मंट पिछली बार की तरह अचानक कमरे में घुस आया और बोला, आपने जैसा कहा था मिस्टर ड्यूपिन, मैंने वैसा ही किया, लेकिन मेरे हाथ अभी भी खाली हैं। हमें वो खत नहीं मिला। मैडम एक्स अब उस खत को वापस पाने के लिए बेहद ही व्याकुल हैं। उन्हें कैसे भी करके वो खत चाहिए ही चाहिए। ड्यूपिन मुस्कुराया और बोला, मैं जानता था कि तुम्हें वो खत नहीं मिलेगा। ये बात सुनकर जर्मंट का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। वो बोला, तो फिर तुमने हमें उस घर में दोबारा तलाशी लेने के लिए क्यों कहा? ड्यूपिन बोला, my dear जर्मंट, मैं तुम्हें एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं, ध्यान से सुनना। क्या तुम्हें वो फेमस डॉक्टर लुइस हार्डी याद हैं? नहीं, जर्मंट चिल्लाया, तुम सीधे मुद्दे पर क्यों नहीं आ जाते मिस्टर ड्यूपिन? ड्यूपिन बोला, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, लो मैं कहानी सुनाता हूं। एक बार एक अमीर बूढ़ा आदमी डॉक्टर लुइस हार्डी से एक पार्टी में मिला। वो बूढ़ा आदमी का स्वास्थ्य कुछ ठीक नहीं था, तो उसने सोचा क्यों ना पार्टी में आए हुए डॉक्टर हार्डी से अपनी तबीयत के बारे में कुछ ओपिनियन ले लिया जाए मुफ्त में। तो वो बूढ़ा आदमी डॉक्टर हार्डी के पास गया और उसे अपनी तबीयत के बारे में बताया। दरअसल वो बूढ़ा आदमी फ्री की एडवाइस चाहता था और अपने पैसे बचाना चाहता था। ड्यूपिन ने आगे कहा, अब तुम मुझे बताओ, क्या उस डॉक्टर ने उस बूढ़े आदमी को फ्री में एडवाइस दी होगी या नहीं? ये बात सुनकर जर्मन का चेहरा उतर गया। वो शर्मिंदा होने लगा। वो समझ चुका था कि ड्यूपिन इस खत के रहस्य को सुलझाने के बदले अपने हिस्से की फीस चाहता है। जर्मंट को खामोश देखकर ड्यूपिन मुस्कुराया और बोला, तो मिस्टर जर्मंट, उस खत को ढूंढने वाले को कितना इनाम मिलने वाला था? जर्मंट सहमते हुए बोला, और मैं आपको सही रकम नहीं बता सकता, पर उस खत को ढूंढने में मेरी मदद करने वाले को मैं पचास हजार फ्रैंक देने को तैयार हूं। ड्यूपिन बोला, हाँ तो ठीक है, आप अपनी चेकबुक निकालें और मेरे नाम पे पचास हजार का चेक फाड़कर मुझे दे दें। आप जब मुझे साइन करके वो चेक दे देंगे, मुझसे आप वो खत ले लीजिएगा। ये बात सुनकर जर्मन का मुंह खुला का खुला रह गया। वो बेहद आश्चर्यचकित था। वो समझ नहीं पा रहा था कि ड्यूपिन ने कैसे इस रहस्य से पर्दा उठा लिया। वो जानने के लिए उत्सुक था। उसने तुरंत अपनी जेब से एक चेकबुक और एक पेन निकाली और उसने फटाफट ड्यूपिन के नाम पचास हजार फ्रैंक्स का एक चेक लिखा और ड्यूपिन के हाथ में थमा दिया।
ड्यूपिन ने उस चेक को बड़ी ही बारीकी से देखा। फिर उसने वो चेक अपनी जेब में रखा। फिर उसने अपनी मेज की दराज में चाबी घुसाकर घुमाई और दराज को खोलकर उसमें से एक खत निकाल के जर्मंट की ओर बढ़ाया। जर्मंट ने वो खत थामा और उसे खोलने लगा। उस खत को खोलते हुए उसके हाथ कांप रहे थे। खत को खोलकर वो बेसब्री से उस खत को पढ़ने लगा। फिर उसने वो खत अपनी जेब में रखा और ड्यूपिन का धन्यवाद करके वो वहां से बाहर चला गया। ये सब देखकर मैं भी हैरान था। मैंने ड्यूपिन से कहा, ड्यूपिन, तुमने ये रहस्य कब और कैसे सुलझाया? ड्यूपिन बोला, बहुत आसान था मेरे दोस्त। जर्मंट और उसकी पुलिस उस खत को इसलिए नहीं ढूंढ पाई क्योंकि वो लोग उस खत को चुराने वाले के दिमाग को नहीं पढ़ सके, मगर उस खत को चुराने वाला इन पुलिस वालों के दिमाग को अच्छे से जानता था। जर्मंट और उसकी पुलिस ने खत को सिर्फ उन जगहों में ढूंढा जहां कोई आम चोर उस खत को छुपा सकता था। मगर मिस्टर डार्सी किसी भी पुलिस वाले से कई ज्यादा अक्लमंद और शातिर हैं। मिस्टर डार्सी जानते थे कि पुलिस उनके घर की तलाशी जरूर लेगी। वो ये भी जानते थे कि पुलिस किस हद तक सोच सकती है। इसलिए मिस्टर डार्सी ने खत को हर उस जगह में नहीं छुपाया जहां पुलिस तलाशी ले सकती थी। तुम्हें याद है मिस्टर जर्मंट कैसे हंसे थे जब मैंने उनसे कहा था कि वो ये केस इसलिए सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि ये एकदम आसान केस है, एकदम साधारण। ड्यूपिन ने अपने पाइप में तंबाकू भरा और उसे जलाकर कश मारने लगा और आगे बोला, वेल, जितना भी मैंने इस केस के बारे में सोचा उतनी बार मेरे दिमाग में बस यही ख्याल आया कि पुलिस उस खत को नहीं ढूंढ पाएगी क्योंकि डार्सी ने वो खत छुपाया ही नहीं था। किसी खुफिया जगह में छुपाने के बजाय डार्सी ने वो खत एक खुली जगह में रखकर छोड़ दिया था। पहली बार जर्मन से मिलने के बाद मैं मिस्टर डार्सी के घर गया था। उस दिन मैंने आंखों में एक गहरे रंग के कांच वाला चश्मा पहन के रखा हुआ था। मैंने मिस्टर डार्सी को बताया कि मेरी आंखों में कुछ परेशानी है, इसलिए मुझे वो चश्मा हर वक्त पहन के रखना पड़ता है, और मिस्टर डार्सी ने मेरा यकीन कर लिया। मैं जब डार्सी से बात कर रहा था तब उस चश्मे की मदद से मेरी नजर पूरे कमरे की तलाशी ले रही थी। डार्सी को लग रहा था कि मैं उससे बात कर रहा हूं। तभी उस दौरान मेरी नजर कमरे में रखी एक बड़ी मेज पर गई। उस मेज पर कई सारी किताबें और पेपर्स रखे हुए थे। हालांकि मुझे उनमें कुछ भी संदिग्ध नहीं दिखा। और कुछ देर बाद मेरी नजर फायरप्लेस के ऊपर बने शेल्फ पर गई। उसमें कुछ पोस्ट कार्ड्स और एक लिफाफा रखा हुआ था जो देखने में काफी पुराना और धूल से ढका हुआ लग रहा था। जैसे ही मेरी नजर उस खत पर गई, मैं तभी समझ गया था कि वो वही खत है जिसे मैं ढूंढ रहा हूं।
डार्सी से बात करने के दौरान मेरी नजर उस खत के ऊपर ही थी और मैंने उस खत के ऊपर लिखी हर एक बारीकी को अच्छे से याद कर लिया। और जब डार्सी की नजर मुझ पर से हटी तब मैंने अपने एक दस्ताने को अपनी कुर्सी से नीचे गिरा दिया। ये मैंने जानबूझ के किया ताकि बाद में उसे वापस लेने के बहाने वहां आ सकूं। और फिर मैं डार्सी के घर से बाहर निकल आया। अगली सुबह मैं फिर से डार्सी के घर गया अपना दस्ताना लेने। जब डार्सी और मैं बात कर रहे थे तभी हमें बाहर सड़क में से कुछ लोगों के चिल्लाने की आवाज आई। डार्सी खिड़की के पास गया और बाहर देखने लगा। बस उसी वक्त मौका देखकर मैं फायरप्लेस के पास गया और उसके ऊपर के शेल्फ में से वो खत उठा लिया और उसे अपनी जेब में रख दिया। और फिर मैंने दूसरी जेब से हूबहू वैसा ही एक नकली खत निकाला और असली वाले की जगह में रख दिया। वो नकली खत मैंने पिछली रात को ही बनाया था। डार्सी अभी भी खिड़की से बाहर ही देख रहा था। बाहर सड़क में एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था। एक घोड़ा गाड़ी एक आदमी के ऊपर चढ़ते चढ़ते बची थी। उस आदमी को कोई चोट नहीं लगी। कुछ देर में सड़क में जमा भीड़ वहां से चली गई। उसके बाद डार्सी खिड़की में से वापस मेरी तरफ घूमा और बोला, आजकल सड़क में चलना भी सुरक्षित नहीं है। मैंने कहा, हां सही कहा मिस्टर डार्सी। खैर, मुझे मेरा दस्ताना मिल गया है। ये यहीं कुर्सी के नीचे गिरा हुआ था। माफ करना, मेरी वजह से आपको तकलीफ हुई। इतना कहकर मैं डार्सी के घर से बाहर आ गया और वो जो सड़क दुर्घटना में आदमी घोड़ा गाड़ी के नीचे आते आते बचा था वो मेरा ही नौकर था। मैंने उसे पैसे दिए थे ताकि वो दुर्घटना का नाटक रचकर डार्सी का ध्यान बाहर सड़क की ओर खींच सके। उसके बाद ड्यूपिन ने फिर से अपने तंबाकू वाले पाइप को जलाया और कश मारने लगा। मेरे मन में अभी भी कई सवाल थे। मैंने ड्यूपिन से पूछा, मगर ड्यूपिन, तुमने असली खत की जगह नकली खत रखने की मुसीबत क्यों मोल ली? तुम असली वाले को उठाकर भी तो सीधा बाहर आ सकते थे। ड्यूपिन मुस्कुराया और बोला, डार्सी एक खतरनाक राजनेता है दोस्त। उसके लिए काम करने वाले उसके कई वफादार नौकर हैं। अगर मैं असली खत को उठाकर बाहर आ जाता और डार्सी को अपना खत नहीं दिखाई देता तो यकीनन मैं जिंदा यहां अपने घर तक नहीं पहुंच पाता। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो उसको लाइक जरूर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मेरे चैनल में इसी तरह की कई और दिलचस्प कहानियां हैं, उन्हें भी जरूर सुनें। मुझे और इस कहानी को यहां तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद।